हम चल जा रहे हैं टुक्रा पडाठा बनाने और यहां पर हम आठा गूंध लेंगे लजीज बहुत ही टेस्टी होता है बनाने जा रहे हैं टुक्रा पराठा के लिए हम एक लोईया ले लेंगे फिर इसे हमें बेलना है बेलना है इस तरह से एक बात आप जरूर ध्यान में रखें कि इस पर आप खुश्की जरूर डालें इससे क्या होता है गी है वो खड़ता है घी ले लेते हैं जादा तर हम लोग घी ही में बनाते हैं हम ले लेते हैं यहां पर शुद गी ले लेते हैं और यह हम चारो तर है यह हटा दोती हूं कि मैंने जो जलाया हूँ ही यूज करती हूं घरी पे लिकालती हूं तो वो जो यह सब्सक्राश हटा लिया अब इसे हम काट लेते हैं अब देखिए पीसे में इस तरह से आप हम एक दूसे के उपाट आसे इस तरह से रहेंगे है इस तरह से रहेंगे इस तरह से हम रहेंगे कि ये बादे बादे आंबेल निसे कर दो यहां मैंने डाल लिया है अभी से अच्छी तरह सेखेंगे अच्छी तरह से शेक लेंगे अब देख रहे हैं ताह बेटा यह खरता है खाने में यह बहुत ही स्वादिश्ट होता है अच्छी तरह से शेक लेंगे अब देख रहे हैं अब देख रहे हैं यह यह तरह सेख लेंगे बढ़िया यमी लगेगा खाने में आप इससे किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं कोई भी सबजी के साथ किसी भी सबजी के साथ खा सकते हैं अंडे के साथ खा सकते हैं चाय के साथ बहुत लोग पराठा खाते हैं उसके साथ खा सकते हैं बहुत अच्छा लगता झाल झाल